संघर्ष और तकलीफ ना हो तो मज़ा क्या है जीने में, संघर्ष और तकलीफ ना हो तो मज़ा क्या है जीने में। तूफान भी रुक जाते हैं, तूफान भी रुक जाते हैं, गर आग लगी हो सीने में, गर आग लगी हो सीने में। नमस्कार साथियों, मैं अजीत कुमार आपके YouTube channel CoCo English Adhikari पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी लोग काफ़ी अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो सेशन में हम लेकर आए हैं आप सभी बच्चों के लिए, आप पटवारी की तैयारी करने वाले सभी छात्र छात्राओं के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट दो इन्फॉर्मेशन। कितने? सिर्फ और सिर्फ दो इन्फॉर्मेशन लेकर आए हैं आप सभी के लिए, जिसमें पहले नंबर का जो इन्फॉर्मेशन है उससे कई गुना ज़्यादा, कई गुना ज़्यादा बेहद इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है आपका दूसरा वाला इन्फॉर्मेशन, जो आपके लाइफ को चेंज करने वाला है, जो आपको सफल बनाने में सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन करने वाला है। ठीक है, तो चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो सेशन के सबसे पहले वाले इन्फॉर्मेशन से। तो पहला इन्फॉर्मेशन ये है कि हम सब लोग 5 जनवरी से लेकर आ रहे हैं आप सभी के लिए टेस्ट सीरीज। क्या लेकर आ रहे हैं? टेस्ट सीरीज लेकर आ रहे हैं, जिसमें टेस्ट सीरीज की संख्या होगी टोटल 12। कितनी होगी? टोटल 12 होगी। और टेस्ट सीरीज का जो पैटर्न होगा बिल्कुल हूबहू वही होगा जो आपके रियल एग्जाम में आने वाला है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं कि चूंकि फ्री में ये सारी चीज़ें हम आपको दे देते हैं तो इनका कोई महत्व नहीं होता, ये चीज़ें हो जाती हैं महत्वहीन, इसलिए इसकी गरिमा को थोड़ी सी बनाए रखी जाए। इसके लिए इसमें छोटा सा चार्ज हम लोगों ने इंक्लूड कर दिया है, जो है मात्र निन्यानवे रुपये का। कितना? मात्र नाइन्टी नाइन रुपीज़ का है। ठीक है, ये था आपका पहला इन्फॉर्मेशन। दूसरा इन्फॉर्मेशन इससे कई गुना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब ये क्या है भाई, आप सभी बच्चों को इंग्लिश विषय से, इंग्लिश सब्जेक्ट से बहुत ज़्यादा भय लगता है, तो आपका ये जो भय लगता है इसकी सॉल्यूशन पे हम बात करेंगे आज के अपने इस वीडियो सेशन में। ठीक है, इसके सॉल्यूशन के बारे में हम बात करेंगे कि इसको कैसे हम लोग ठीक कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि इंग्लिश एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आपको दिन में तो परेशान करता ही करता है, रात में भी आपको ठीक से सोने नहीं देता है। क्यों? क्योंकि आपके मन मस्तिष्क में कहीं ना कहीं चिंता बनी रहती है, बिना इंग्लिश का क्या हमारा सिलेक्शन हो पाएगा, क्या हमारा सिलेक्शन बिना इंग्लिश का हो पाएगा। आपके इन्हीं सभी समस्याओं को लेकर हम आए हैं इस वीडियो सेशन में। ठीक है, और इसके समाधान पे हम लोग बात करेंगे। इस वीडियो सेशन को लाने का उद्देश्य हम सबों का यही था। ठीक है, चलिए बात करते हैं कि इसको हम लोग कैसे ठीक करेंगे। तो सबसे पहले हम सभी बच्चों के सामने, पटवारी की तैयारी करने वाले हम सभी छात्र छात्राओं के सामने तीन बड़े चैलेंज हैं, तीन बड़े चैलेंज हैं इंग्लिश को लेकर के। सबसे पहला, सबसे पहला चैलेंज है, सर हम लोग हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं, हमारी इंग्लिश बहुत ही वीक है, हम कैसे इंग्लिश को समझें, हम इंग्लिश को समझ ही नहीं पाते, इंग्लिश में कुछ मेरा हो ही नहीं पाता। ठीक है, ये पहला चैलेंज है। दूसरा, आपका इंग्लिश का सिलेबस बहुत बड़ा है। अब आप सिलेबस को देख पा रहे होंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपके इंग्लिश का सिलेबस क्या है पटवारी एग्जाम का। ठीक है, ये आप पहले से जानते भी होंगे, फिर भी हम आपको यहाँ पे दिखाने समझाने का प्रयास कर रहे हैं। ठीक है, अब इसको लेकर के आपके मन में एक भय है। तीसरा भय क्या है भाई कि सर हमारे पास समय बहुत कम है, इतने कम समय में इतना बड़ा सिलेबस हम कैसे कवर करेंगे, चूंकि अपनी इंग्लिश ही वीक है तो इतना कैसे होगा सर, क्या ये संभव है?
ठीक है। तो ऐसे आपके मन में जो बहुत सारे फियर रहते हैं, बहुत सारे आपके मन में जो भय रहता है, बहुत सारा संशय रहता है, इन सभी के समाधान पे आज के इस वीडियो सेशन में हम आपके साथ चर्चा करेंगे। इसी के लिए हम आपके साथ जुड़े हुए हैं, ठीक है। देखिए, अब हम आपसे बताते चले कि इतने बड़े सिलेबस में से पूरा का पूरा सिलेबस आप कवर नहीं कर सकते, मत करो, कोई टेंशन नहीं। आप कुछ ऐसे टॉपिक्स को सेलेक्ट करो जिसको पढ़ने के बाद उस टॉपिक से पूछे जाने वाले क्वेश्चन के गलत होने की कोई संभावना ही नहीं रहती। ऐसे टॉपिक्स को आप उठा लीजिए और इसको उठा के पढ़ लीजिए, ठीक है। अब ये ऐसे टॉपिक्स कौन-कौन से हैं सर? तो सबसे पहले नंबर पे आता है आपका टेंस। क्या आता है? सबसे पहले नंबर पे आता है आपका टेंस, ठीक है। अब यदि टेंस आप ठीक करते हैं तो इसके साथ-साथ आपको और कहाँ-कहाँ बेनिफिट मिलेगा और कौन-कौन से टॉपिक्स आपके अच्छे होंगे। तो ये देखिए, ये लिखा है रिपोर्टेड स्पीच, जिसको हम लोग कहते हैं नरेशन। क्या कहते हैं? नरेशन कहते हैं। ये भी आपका अच्छा होगा। इसके साथ ही साथ देखिए ये रहा आपका वॉइस, ये भी आपका अच्छा होगा। ये आपका कंजक्शन, जिसको आप एक बार यदि पढ़ लेते हैं तो इससे क्वेश्चन के गलत होने की संभावना ही नहीं रहती, इससे पूछे जाने वाले क्वेश्चन के गलत होने की कोई पॉसिबिलिटी बचती ही नहीं है। तो इन सभी टॉपिक्स के साथ आपके साथ ऐसा ही होने वाला, इसमें कुछ भी आपके साथ गलत होने वाला नहीं है। एक और टॉपिक है सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट, इससे भी क्वेश्चन नहीं पूछा जाए ये संभव नहीं है, इससे क्वेश्चन न पूछा जाए ये संभव ही नहीं है। और इन सारे टॉपिक्स को पढ़ने में आपको कितने दिन लगेंगे? तो मात्र चार से पाँच दिन। और इसी तरीके से एक और आसान सा टॉपिक है आपका एडजेक्टिव, ठीक है। और इसी तरीके से एक और एकदम छोटा सा आसान सा टॉपिक है, वो है आपका ये फोर्टीन प्लस फिफ्टीन दोनों मिला के आर्टिकल। क्या है? आर्टिकल, ठीक है। इन सभी का वीडियो भी आपको इसी चैनल पे उपलब्ध होगा, ठीक है। इसी चैनल पे सभी चीज़ें आपको अवेलेबल होगी। इन सभी को करने में मात्र मैक्सिमम आपको पाँच दिन लगेंगे और यदि आप पाँच दिन इन टॉपिक्स पे मेहनत कर लेते हैं तो इसका फ़ायदा आपको और दूसरे टॉपिक्स के क्वेश्चन को बनाने में भी मिलेगा। और वो दूसरा सबसे आसान सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक कौन सा है, तो वो है आपका ये रहा क्लोज टेस्ट। क्या रहा? क्लोज टेस्ट रहा, ठीक है। क्लोज टेस्ट आपके बनेंगे जिससे कम से कम पाँच क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, पाँच के पाँच आपके सही हो सकते हैं, ठीक है। और इसके साथ ही साथ देखिए ये स्पॉटिंग एरर अपने आप ठीक हो जाएगा। और क्या ठीक हो जाएगा भाई, तो एक और टॉपिक है इधर देखिए सेंटेंस करेक्शन, ये अपने आप ठीक हो जाएगा। और यदि क्लोज टेस्ट पे आप थोड़ा बहुत मेहनत करते हैं तो उसी से मिलता जुलता स्टोरी आपको यहाँ पे मिलेगा रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में। अर्थात इन दोनों में एक स्टोरी दी गई होती है, एकदम आसान सी छोटी सी स्टोरी दी गई होती है और इन दोनों पे बेस्ड क्वेश्चन आप सभी बच्चों से बन जाएंगे। बस कंडीशन वही है कि ये सारे टॉपिक्स जो हमने आपको पहले से बताए हैं इनको आपको ठीक कर लेना है। एडजेक्टिव में आपको पूरा एडजेक्टिव नहीं पढ़ना है, सिर्फ डिग्री पढ़ना है, positive degree, comparative degree, superlative degree, बस इतना ही पढ़ लो। इतने से आपके एडजेक्टिव से पूछे जाने वाले सारे के सारे क्वेश्चन बन जाएंगे, ठीक है। अब ये तो बात हो गई कि ठीक है सर, आपने थ्योरी में तो हमें समझा दिया, क्या कुछ क्वेश्चन भी हमें प्रैक्टिस करके दिखाएंगे, हम लोग कैसे बनाएं। तो आइए इसी के लिए हम आपके लिए कुछ क्वेश्चन भी लेकर आए हैं अलग-अलग टॉपिक से।
कुछ क्वेश्चन भी हम आपके लिए लेकर आए हैं ताकि आप में से ऐसे बच्चे जो इंग्लिश से भयभीत रहते हैं, डरते हैं क्या होगा मेरा इंग्लिश में, इंग्लिश के कारण मेरा पटवारी में सिलेक्शन होगा या नहीं, हमेशा डाउट में जीते हैं, ऐसे बच्चे यहाँ से सीख सके कि ये सारा कुछ संभव है, आपका सिलेक्शन संभव है, आपको नौकरी मिलेगी, इससे आपको कोई रोक नहीं सकता। ठीक है, जैसे यहाँ पे देखिए ये पहला क्वेश्चन है आपके इडियम्स एंड फ्रेजेस का। यहाँ पे सेंटेंस को पढ़िए जरा। We have worked hard today, मतलब आज हम लोगों ने बहुत कठिन परिश्रम किया है, बहुत कठिन परिश्रम किया, बहुत कठिन मेहनत किया। ठीक है, Let's call it a day. अब जरा सोचिए, दिन भर आप यदि जम के मेहनत किए हो, पूरा दिन आप जम के मेहनत किए हो, तो अब आप क्या करेंगे भाई, थोड़ा सा रेस्ट लेना चाहेंगे। रेस्ट लेंगे तो क्या करेंगे, जो काम आप कर रहे थे उस काम को रोक देंगे, उस काम को बंद कर देंगे। ठीक है, यही काम करते हैं हम लोग। अब आ जाइए इसी से रिलेटेड, इससे मिलता जुलता आप ऑप्शन ढूंढ लीजिए। यदि आपको इस इडियम एंड फ्रेजेस का मीनिंग नहीं आता था, आपको बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आ जाइए अ डेज वर्क, एक दिन का काम। दूसरा ऑप्शन है वर्किंग हार्ड, यानी कि कठिन मेहनत करना। अगला है work assigned for the day, मतलब उस दिन जो आपको काम दिया गया था वो। और अगला है स्टॉप वर्किंग, यानी कि रेस्ट नहीं है तो स्टॉप वर्किंग तो है। तो ये हो गया हमारा करेक्ट आंसर। क्या हो गया इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बन गया हमारा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है दोस्तों, आप देख पा रहे हैं कितने आसान तरीके से आपसे क्वेश्चन बनेगा, आप बिल्कुल घबराइए मत। अगला क्वेश्चन ये रहा फिर आपके सामने। यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन का क्या करना है, सिनोनिम्स बताना है, अर्थात सेम मीनिंग वाला वर्ड हम लोगों को ढूंढना है। सबसे पहले यहाँ पे देखिए ओबेसी। ओबेसी क्या होता है भाई, तो ओबेसी का मतलब होता है मोटापा। क्या होता है, ओबेसी का मतलब होता है मोटापा। आप इसको याद रखने के लिए इसको पॉलिटिक्स से नहीं जोड़ना है, अदरवाइज इसको नहीं लेना है। ठीक है, आपके पर्सनल लाइफ से या पॉलिटिक्स से टीचर को स्टूडेंट को कोसों दूर रहना चाहिए। दूर दूर तक हम लोगों का कोई संबंध नहीं होता, क्योंकि आप यहाँ पे आते हैं, हमसे जुड़ते हैं अपना सिलेक्शन करवाने के लिए, और हम यहाँ पे आपके साथ जुड़ते हैं आपकी मदद करने के लिए कि किस रूप में हम आपकी मदद कर सके, थोड़ा बहुत करियर आपका सेट हो सके, आपको सिलेक्शन हम दिलवा सके, इसमें थोड़ा बहुत हम क्या आपकी मदद कर सकते हैं, इसके लिए हम लोग यहाँ पे जुड़ते हैं आपके साथ। ठीक है, तो इसको आप याद रखने के लिए ऐसे सीख सकते हैं कि ओवैसी साहब जो हैं, ओवैसी साहब जो हैं भड़काऊ भाषण देते रहते हैं, तो ओवैसी साहब का जो दिमाग है वो मोटा हो गया है। ओवैसी का मतलब क्या होता है, मोटापा। तो मतलब वो दिमागी तौर पे क्या हो गए हैं, मोटापा उनको छा गया है। ठीक है, मोटापा छा गया, तो ओवैसी का मतलब क्या हो गया, मोटापा। ठीक है, ओबेसी का मतलब क्या हुआ, मोटापा। अब मोटापा से रिलेटेड वर्ड ढूंढिए, स्किनी। स्किन का मतलब क्या होता है, चमड़ा। चमड़ा कितना पतला होता है, ठीक है, तो स्किनी का मतलब होता है एकदम दुबला पतला कमजोर व्यक्ति। ठीक है, ओवरवेट यानी कि जिसका वजन ज्यादा हो, वजन क्या हो, ज्यादा हो। ये अगला वर्ड है आपका अंडरवेट, यानी कि किसी भी व्यक्ति का जितना अप्रोप्रिएट वजन होना चाहिए उससे कम। अगला है आपका वीक। वीक का मतलब कमजोर, तो ये भी कमजोर, ये भी कमजोर, ये भी कमजोर। अब ओबेसी यानी मोटापा से रिलेटेड वर्ड कौन सा है, तो ये रहा आपका ऑप्शन नंबर बी। कितना आसान है इंग्लिश के क्वेश्चन को बनाना। अगला क्वेश्चन फिर आपका इंतजार कर रहा है, जिसको देख के आप बहुत खुश होंगे, और ऐसे ही बाकी सभी क्वेश्चन आपसे यूँ ही बनते चलेंगे। जरा यहाँ पे देखिए, ये किसका क्वेश्चन है, ये नरेशन का क्वेश्चन है।
तो आज के पहले यदि कोई बच्चा कभी ग्रामर नहीं पढ़ा हो, इंग्लिश नहीं पढ़ा हो, उस बच्चे से भी आप देखिएगा ये क्वेश्चन आपका बनेगा। कैसे बनेगा भाई, आइए देखें। देखिए ये जो डबल इन्वर्टेड कॉमा में लिखा हुआ सेंटेंस होता है ना, जो डबल इन्वर्टेड कॉमा में लिखा हुआ सेंटेंस होता है, इसको हम लोग कहते हैं रिपोर्टेड स्पीच। क्या कहते हैं? तो इसको हम लोग कहते हैं रिपोर्टेड स्पीच। क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं रिपोर्टेड स्पीच। शॉर्ट में इसी को हम लोग क्या बोलते हैं? तो शॉर्ट में इसी को हम लोग आर एस बोल के निकल जाते हैं, ठीक है। अब देखिए इस डबल इन्वर्टेड कॉमा के ठीक पहले या ठीक बाद में जो सेंटेंस लिखा होता है, इसका ये जो मेन वर्ब होता है, क्या होता है, इसका ये जो मेन वर्ब होता है, इसी को हम लोग बोलते हैं reporting verb. Reporting verb, reporting verb को शॉर्ट में हम आरवी लिख रहे हैं, ठीक है। अब देखिए इसका कॉन्सेप्ट है कि यदि रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में हो, क्या हो, रिपोर्टिंग वर्ब यदि पास्ट में हो तो डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर जो सेंटेंस लिखा गया उसका टेंस चेंज करता है। क्या चेंज करता है? टेंस उसका चेंज कर जाता है, ठीक है। तो आ जाइए सबसे पहले यहाँ देखिए क्या लिखा था, यहाँ लिखा है टोल्ड हिम। क्या लिखा है? टोल्ड हिम लिखा है। तो ये एज इट इज, इसमें कहीं कोई परिवर्तन नहीं होता है, तो ये सेम रहेगा। ऋषि टोल्ड हिम। अब आ जाइए ऋषि टोल्ड हिम यहाँ पे है क्या? नहीं है, तो ये गलत हो गया। ऋषि टोल्ड हिम है क्या? है, तो ये हमारा आंसर हो सकता है। ऋषि टोल्ड हिम है, नहीं तो ये भी गलत। ऋषि टोल्ड हिम है, नहीं तो ये भी गलत, ठीक है। अब यहाँ तक के आधार पे ये सही है, ठीक है। आगे चेक कर लीजिए ये क्या है, ये लिखा हुआ है प्रेजेंट में, क्योंकि प्रेजेंट में यूज करते हैं इज एम आर का। किसका? प्रेजेंट में हम लोग यूज करते हैं इज एम आर का। जब इसको पास्ट में चेंज करते हैं तो इज एम आर को हम लोग बदल देते हैं वॉज वर में। किसमें? वॉज वर में हम लोग परिवर्तित कर देते हैं। तो इस इज का क्या बन जाएगा? वॉज बन जाएगा। तो देखिए यहाँ क्या लिखा है, वॉज भी लिखा हुआ है, तो ये भी हमारा करेक्ट हो गया। तो इस आधार पे करेक्ट आंसर क्या बन गया? करेक्ट आंसर बन गया हमारा ऑप्शन नंबर बी। क्या बन गया? ऑप्शन नंबर बी। इसको समझने का एक दूसरा तरीका भी है। क्या तरीका है? पहला यदि पहला वर्ब यदि पास्ट में हो, पहला वर्ब यदि, पहली क्रिया यदि पास्ट में हो तो उसके बाद आने वाली सारी वर्ब रहेगी पास्ट में, सारी क्रियाएं रहेगी पास्ट में। तो यहाँ देखिए टोल्ड लिखा था, लेकिन यहाँ पे हिम नहीं लिखा था। ऑप्शन नंबर वन में देखिए हिम नहीं लिखा था, इसलिए ये गलत हो गया। ये पास्ट तो ये भी था पास्ट। दूसरे में देखिए ये टोल्ड पास्ट तो ये भी था पास्ट, ठीक है। और इसमें देखिए ये टोल्ड पास्ट तो ये भी है पास्ट। ये देखिए इसमें टोल्ड है ही नहीं, तो ये पूरा का पूरा गलत था, ठीक है। बात समझ में आ गई। तो पहला वर्ब पास्ट तो दूसरे को भी बना देंगे पास्ट में। सिर्फ इतना ही चेक कर लो, आपका नरेशन का आंसर बन जाता है, ठीक है। और बाकी विशेष जानकारी के लिए आप हमारे नरेशन के वीडियो को देख लीजिएगा, या जिस किसी भी टॉपिक में आपको दिक्कत होती है उस टॉपिक के वीडियो को देख लीजिएगा, आपके सारे भ्रम टूट जाएंगे और तुरंत उस वीडियो सेशन को देखते के साथ आपसे उस टॉपिक के क्वेश्चन बनने शुरू हो जाएंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे ये वर्ब क्या है, तो ये है हमारा वर्ब। ये क्या है, ये हमारा वर्ब, ठीक है। और वर्ब के पहले क्या आता है, तो वर्ब के पहले आता है सब्जेक्ट। क्या आता है, सब्जेक्ट आता है। अब आ जाइए, मी का यूज सब्जेक्ट के रूप में होता है क्या, नहीं होता। देम का यूज सब्जेक्ट के रूप में होता है क्या, नहीं होता। हर का यूज सब्जेक्ट के रूप में होता है क्या, नहीं होता। आई का यूज सब्जेक्ट के रूप में होता है, हाँ बिल्कुल होता है, ठीक है। इसके लिए आप प्रोनाउन का टेबल भी पढ़ सकते हैं, सब्जेक्टिव केस, ऑब्जेक्टिव केस। तो सब्जेक्ट कहाँ आता है, वर्ब के पहले। चूंकि ये वर्ब था, वर्ब के पहले क्या आएगा, सब्जेक्ट आएगा। तो सब्जेक्ट वाला एक ही वर्ड था जो है, सीधा उठाइए, आंसर कर दीजिए। क्वेश्चन का मीनिंग क्या है हमें कोई मतलब नहीं है, क्वेश्चन का मीनिंग क्या है हमें कोई मतलब नहीं है, सेंटेंस क्या लिखा है हमें कोई मतलब नहीं है, लेकिन मेरा आंसर 200% करेक्ट बनेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ और क्वेश्चन को यहाँ पे देखने का प्रयास करते हैं। यहाँ पे देखिए लिखा यू ट्राई, मतलब यदि आप मेहनत करेंगे, जब तक कि आप मेहनत नहीं करेंगे आप सफल नहीं होंगे, ऐसा यहाँ पे लिखा हुआ है। जब तक कि आप मेहनत नहीं करेंगे आप सफल नहीं होंगे। इससे रिलेटेड आइए ऑप्शन को ढूंढते हैं, वर्ड को ढूंढते हैं। अनलेस का मतलब क्या होता है? अनलेस का मतलब होता है जब तक कि नहीं। अनलेस का मतलब होता है जब तक कि नहीं। इफ का मतलब होता है यदि, एज का मतलब होता है चूंकि, बट का मतलब होता है लेकिन। तो इस क्वेश्चन का हमारा आंसर क्या बन जाएगा? जब तक कि नहीं से रिलेटेड वर्ड हमारे पास एक ही है, तो जो है सीधा आंसर कीजिए, आपका आंसर बन जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगले क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है। यहाँ पे देखिए, यदि आपकी इंग्लिश वीक है तो इतना लंबा चौड़ा सेंटेंस जैसे ही आप देखेंगे, देखते के साथ हमारे बच्चे हो जाते हैं कंफ्यूज, हमारे बच्चे हो जाते हैं नर्वस। सर इतना बड़ा सेंटेंस कैसे पढ़े कैसे समझे, मत करो कुछ भाई, कुछ नहीं करना है। आप देखो जरा यहाँ पे ध्यान से, यहाँ पे क्या लिखा है, वेटिंग। वेटिंग किससे बना? वेट से बना। किससे बना? ये वेट से। वेट का ही आईएनजी फॉर्म है ये, ठीक है। तो वेट के साथ एक ही प्रीपोजिशन आता है हमेशा और हमेशा एक ही आएगा, और ये रहेगा फॉर। क्या रहेगा? फॉर। तो आ जाइए ऑप्शन में ढूंढ लीजिए फॉर है कहीं पे, ये रहा, सीधा उठाइए डाल दीजिए, 200% करेक्ट आपके आंसर बन गए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, कुछ और क्वेश्चन को यहाँ पे देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, इसमें आपको क्या करना है, तो ये पैसिव में इसको कन्वर्ट करना है, अर्थात ये वॉइस का क्वेश्चन है। देखिए अब इसमें क्या करते हैं, तो यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब आपको क्या दिखाई दे रहा है, इज दिखाई दे रहा है। ठीक है, आप जब इसको एक्टिव से पैसिव में चेंज करेंगे तो इज के जगह ज़्यादा ज़्यादा क्या होगा, तो एम आएगा या आर आएगा, यही आएगा, इससे ज़्यादा कुछ नहीं होना, यानी इज एम आर का प्रयोग ही होगा। तो सबसे पहले आप हेल्पिंग वर्ब को ढूंढ लीजिए, यहाँ ढूंढिए इज एम आर है, है तो ये हमारा हो सकता है, इज एम आर है, है तो हो सकता है आंसर। यहाँ पे देखिए इज एम आर है क्या, नहीं तो ये हमारा आंसर नहीं होगा। यहाँ पे इज एम आर है क्या, है नहीं है, नहीं तो ये भी हमारा आंसर नहीं होगा। चार में से दो ऑप्शन कैंसिल हो गए। ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब रिमेनिंग जो दो ऑप्शन बचे, इसके, इसको हम लोग कैसे बनाएंगे, कैसे हम लोग इसमें से छाटेंगे कौन सा हमारा सही होगा कौन सा गलत होगा। ये मेकिंग क्या है, तो ये है वर्ब का फोर्थ फॉर्म। क्या है? वर्ब का फोर्थ फॉर्म। वर्ब का फोर्थ फॉर्म क्या होता है भाई, तो ये I N G form होता है। ठीक है, तो कहीं भी आपको इज एम आर या वॉज वर्ब के साथ आपको कहीं भी आपको वर्ब की I N G form दिखाई दे, तो इसको हम लोग जब एक्टिव से पैसिव में बदलते हैं तो पैसिव में चेक करेंगे कि इसको हम लोग बदल के किस में लिखते हैं, बीइंग प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म लिखते हैं। क्या लिखते हैं? बीइंग प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो अभी हमारा आंसर क्या हो जाएगा, अभी हमारा आंसर हो जाएगा मेकिंग का क्या हो जाएगा, बीइंग मेड हो जाएगा। क्या हो जाएगा, बीइंग मेड हो जाएगा। आ जाइए ऑप्शन में चेक कर लें। यहाँ पे देखिए इसके साथ बीइंग मेड है क्या, नहीं है, नहीं तो ये गलत हो गया। आगे वाले में देखिए इसके साथ यहाँ देखिए बीइंग मेड है क्या, है तो ये हो गया हमारा करेक्ट आंसर। ठीक है, मीनिंग क्या दिया है कोई मतलब नहीं है दोस्तों, क्वेश्चन आपसे 200% करेक्ट बनेगा ही बनेगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, तो यहाँ पे देखिए ये जो दूसरा क्वेश्चन है सबसे पहले इसी से चेक करते हैं। ये स्पोक है, स्पोक क्या होता है, स्पीक का सेकंड फॉर्म होता है स्पोक, स्पीक का सेकंड फॉर्म होता है स्पोक। तो ये क्या हो गया, ये हो गया पास्ट में। तो हमने आपको अभी अभी थोड़ी देर पहले नरेशन को क्वेश्चन को बनाते समय क्या बताया, कहीं भी किसी भी सेंटेंस में यदि पहला वर्ब पास्ट में हो, यदि पहला वर्ब पास्ट में हो तो उसके बाद आने वाले सारे वर्ब रहते हैं पास्ट में, ठीक है। तो आपको कुछ समझ में आए या ना आए, लेकिन ये तो समझ में आ रहा है कि ये पहला है पास्ट में और ये वाला है प्रेजेंट में, ये वाला है प्रेजेंट में, जो गलत है पहला पास्ट, तो ये भी होना चाहिए था पास्ट में। तो इतना भी यदि आपको समझ में आ गया तो आप आंसर कर देंगे सी, और इतना भी यदि आप आंसर कर दिए तो आपको नंबर तो मिल गया। इसका करेक्ट आंसर भी हम आपको बताते चले। यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर क्या बनेगा, तो करेक्ट आंसर बनेगा यहाँ पे वॉज, ठीक है। आगे बात करते हैं ऊपर वाले क्वेश्चन के। देखिए किसी भी क्वेश्चन में कहीं भी आपको अनलेस लिखा हो या अनटिल लिखा हो, क्या लिखा हो, अनलेस लिखा हो या अनटिल लिखा हो, इसके तुरंत बाद यहाँ पे जो सेंटेंस लिखा जाएगा, इसके तुरंत बाद यहाँ पे जो सेंटेंस लिखा जाएगा, इसमें शैल विल का यूज हम लोग नहीं कर सकते, इसमें शैल विल का यूज हम लोग नहीं कर सकते, ठीक है, इसमें शैल विल का यूज नहीं कर सकते। इसका आंसर कैसे लिखते हैं, तो शैल विल के साथ यहाँ जो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लिखा होता है, इन सभी के बदले हम लोग यूज करते हैं या तो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या तो वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। ये सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग डिसाइड होगा। यदि प्लूरल होगा तो फर्स्ट फॉर्म और यदि सिंगुलर होगा तो वर्ब का फिफ्थ फॉर्म यूज करेंगे। अब आ जाइए यहाँ पे देखें, ये देखिए ये अनलेस आपको दिखाई दिया, अनलेस के बाद ये सेंटेंस शुरू हो रहा है, यू स्टडी हार्ड, ये दे-, दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे देखिए विल का यूज किया गया है जो गलत है। तो आपको यदि कुछ नहीं समझ में आता है तो ये तो समझ में आ रहा है कि सर ने बताया था कि इस वाले सेंटेंस में शैल विल का यूज नहीं होता है, तो ये तो गलत है। यदि ये गलत है तो आप इसको इस तरीके से आंसर कर देंगे, और यदि आप इस क्वेश्चन में इस तरीके से भी आंसर कर दिए तो आपका काम तो हो गया, तो आपका काम तो दोस्तों हो गया। और इसी तरीके से यदि आप इंग्लिश को पढ़ने का प्रयास करेंगे तो आपके सारे के सारे क्वेश्चन सही होते हैं और आप बिल्कुल अपना सिलेक्शन करवा सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो इसी तरीके से आपको इंग्लिश को सीखना है, समझना है और पटवारी में सिलेक्शन लेकर ही आना है, ठीक है। और अधिक ले जांच देवता इतना क्रूर नहीं है, और अधिक ले जांच देवता इतना क्रूर नहीं है, थक कर बैठ गए क्या भाई मंजिल दूर नहीं है, थक कर बैठ गए क्या भाई मंजिल दूर नहीं है। इसी वक्तव्य के साथ आज के अपने इस वीडियो सेशन को हम यहीं पे समाप्त करना चाहेंगे। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।